नमस्ते, नंदिनी के नसोई में आपका एक बार क्रिश्य स्वागत है, आज हम बनाएंगे गुर्विठिया, ये गुर्विठिया में आज गुर्विठिया और सक्कर को एक साथ मिला के बनाऊंगी, चलिए देखते हैं, इसे बनाने के लिए हमें किनकी चीजों के और सकता है ये दो बड़े आम मेंने छील के काट लिया है, और पंच फोरण, ये गुर्विठिया, सक्कर, ये दो बड़े मिल्ची को मेंने काट लिया है, 10-15 लसूं की मिल्ची करिया है, नमक, सौधनुशा, एकस्मिरी लालमिश पाउडर, एक निपू, आधा और ते, चलिए बनाते सब्सक्राइब, नमक, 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 के लिए यह लेस्ट नमारा हो गया है अब इसमें हम आम डाल देंगे और काटे थे और इसे हम ठखके पाच प्लेट के लिए पका देंगे काकि यह हलका सा नरभ हो जाए चेक कर लेते हैं अब नमक डाल देंगे हम और चीनी पी डाल देंगे अब पूर और चीनी को थोड़ा गल्ले देंगे एक मिनट के लिए इसे हम निपू का दल जाल देंगे इसके बाद हमारा गुण मिठिया बनकर तयार हो जाएगा है यह पूरी पराठा या रोटी के साथ बहुत ही स्वाधिस्ट और टेस्टी लगता है झाल झाल